भारत के दक्षिणी समुद्री तट का सबसे करीबी और पड़ोसी देश श्रीलंका भारत का हजारों साल पुराना मित्र है। और पिछले साल जब श्रीलंका दिवालिया घोषित हो गया था, तब एकमात्र भारत ही ऐसा देश था जिसने श्रीलंका की मदद की थी। और वर्तमान में श्रीलंका को I am F से लोन दिलाने के लिए भारत एक गारंटर भी बना हुआ है, क्योंकि भारत के लिए श्रीलंका सामरिक और रणनीतिक रूप से सबसे महत्वपूर्ण देश है। और श्रीलंका और भारत की दूरी मात्र तिरपन किलोमीटर ही है, जबकि भारत के खुद के द्वीप समूह अंडमान और निकोबार की दूरी भारत से उन्नीस सौ चौदह किलोमीटर है। तो अंडमान और निकोबार की तुलना में श्रीलंका कई गुना भारत के नजदीक है, फिर भी श्रीलंका भारत का हिस्सा नहीं है। इस कारण कई लोग मानते हैं कि साल उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आज़ादी के समय श्रीलंका को भारत के साथ नहीं मिलने दिया गया था। तो कई लोग ये मानते हैं कि श्रीलंका कभी भारत का हिस्सा था ही नहीं। और इतना ही नहीं, जब भी भारत का मैप दिखाई देता है तब श्रीलंका एकमात्र ऐसा देश है जो भारत के मैप के साथ दिखाई देता है, जबकि नेपाल, पाकिस्तान और भूटान जैसे देश भारत के साथ में नहीं दिखाई देते हैं। तो इसका क्या कारण है यह भी आगे जानेंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि श्रीलंका भारत का हिस्सा क्यों नहीं बन पाया। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में विस्तार से जानेंगे कि श्रीलंका भारत का हिस्सा क्यों नहीं है, क्यों भारत के नक्शे में हमेशा श्रीलंका को दिखाया जाता है, साथ ही भारत और श्रीलंका के बीच इतनी सांस्कृतिक समानताएं क्यों हैं, क्या कभी श्रीलंका को भारत में मिलाने की कोशिश किसी ने की थी, वो सब और इसके अलावा और भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो में। तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए। तो जानकर आपको हैरानी होगी कि जिस श्रीलंका को आज हम जानते हैं उसका नाम पहला सिलोन हुआ करता था, लेकिन साल उन्नीस सौ बहत्तर में सरकार ने सिलोन का नाम बदलकर लंका कर दिया और फिर साल उन्नीस सौ अठहत्तर में इसके आगे एक सम्मान सूचक शब्द श्री को जोड़ दिया गया, जिसके बाद इस देश का नाम श्रीलंका पड़ गया। खैर, तो श्रीलंका और भारत के संबंध हजारों साल पुराने हैं, क्योंकि श्रीलंका का जिक्र भारत के महाकाव्य रामायण में भी मिलता है, जब भगवान श्री राम माता सीता को रावण से छुड़ाने के लिए श्रीलंका गए थे। साथ ही श्रीलंका को भारत से जोड़ने के लिए श्री राम ने राम सेतु का निर्माण भी किया था, जो आज भी सैटेलाइट के जरिए देखा जा सकता है। इतना ही नहीं, श्रीलंका के कई वैज्ञानिक भी ये मानते हैं कि भारतीय आर्यन लगभग पाँच बीसी में यानी आज से पच्चीस सौ साल पहले भारत छोड़कर श्रीलंका आकर बस गए थे। इसके अलावा श्रीलंका की प्राचीन ऐतिहासिक पुस्तकें महावंश और दीपवंश में बताया गया है कि पश्चिम बंगाल से विजय नामक राजा और उसके साथ सात सौ अनुयायी भी श्रीलंका आकर बस गए थे। और भारत के राजा सम्राट अशोक के पुत्र महेंद्र ने भी श्रीलंका में आकर बौद्ध धर्म का प्रचार किया था।
और आज श्रीलंका के उत्तर में रहने वाली आबादी पर नजर डालें तो ज़्यादातर आबादी उनकी हिंदू धर्म को मानती है। लेकिन वर्तमान श्रीलंका की सबसे बड़ी आबादी सिंहल जाति की है, जिसका निर्माण भी भारतीय आर्यन और श्रीलंका के स्वदेशी लोगों के आपस में मिलकर हुआ था। और वहाँ की सिंहल भाषा का निर्माण भी भारत की गुजराती भाषा और सिंधी भाषा के मेल से हुआ है। और भारत के राजाओं द्वारा फैलाए गए बौद्ध धर्म के कारण आज श्रीलंका में ज़्यादातर आबादी बौद्ध धर्म को ही मानती है। इसके अलावा श्रीलंका में बारह फीसदी आबादी हिंदू भी है। और सबसे महत्वपूर्ण ये कि एक रिसर्च के अनुसार श्रीलंका की नब्बे फीसदी आबादी में आज भी भारतीय डी एन ए मिलता है। इसके अलावा साल नौ सौ तिरानवे ईस्वी में महान चोल वंश के सम्राट राजा चोला ने श्रीलंका पर आक्रमण कर दिया था और उनके अनुराधापुरम साम्राज्य को अपने साम्राज्य में मिला दिया, जिसके कुछ समय बाद पूरा श्रीलंका सोलह साम्राज्य के अधीन आ गया था। और इसके बाद तेरहवीं शताब्दी के बाद श्रीलंका पर पांड्या साम्राज्य ने अधिकार जमा लिया। यानी सोलह और पांड्या दोनों साम्राज्य ने श्रीलंका पर कई सैकड़ों साल राज किया, जिससे भारतीय संस्कृति का श्रीलंका की जमीन पर गहरा असर हो गया था। तभी तो आज श्रीलंका का भोजन और दक्षिण भारत का भोजन लगभग एक समान है। साथ ही श्रीलंका का पहनावा और रहन सहन भी एक ही समान दिखाई देता है। तो भारत और श्रीलंका में इतनी सारी समानताएं होने पर कई एक्सपर्ट ये भी कहते हैं कि श्रीलंका को भारत का हिस्सा बन जाना चाहिए था, लेकिन ऐसे कई कारण उत्पन्न हो गया कि श्रीलंका कभी भारत का हिस्सा ही नहीं बन पाया। श्रीलंका भारत का हिस्सा ना बनने का सबसे बड़ा कारण यह था कि श्रीलंका ऐतिहासिक रूप से एक आज़ाद देश के रूप में रहा है। श्रीलंका की ज़्यादातर आबादी सिंहल जाति की है और यह देश सिंहल लोगों के द्वारा ही शासित किया गया है। इतिहास में ऐसा कम ही बार हुआ है जब श्रीलंका पर किसी बाहरी राजा ने शासन किया हो, और जब श्रीलंका के इतिहास में कुछ समय के लिए भारतीय राजाओं पांड्या और चोला ने शासन किया था, तब भी आंतरिक रूप से सिंहल राजाओं के द्वारा ही श्रीलंका को शासित किया गया था। यानी भारतीय आर्यन लोग श्रीलंका में भले आए हो, लेकिन इन्होंने श्रीलंका पर कभी राज नहीं किया था। वे तो बस इनकी आम जनता के साथ घुल मिलकर यहीं पर बस गए थे। यानी जो देश एक लंबे समय तक किसी बाहरी शासक का गुलाम ना रहा हो, उसका किसी दूसरे देश के साथ जुड़ना लगभग असंभव होता है। लेकिन फिर आधुनिक समय में श्रीलंका भी हमारे भारत की तरह ब्रिटिश हुकूमत का गुलाम रहा था। असल में श्रीलंका में पहले पुर्तगाली, फिर डच और आखिर में फिर ब्रिटिश हुकूमत ने राज किया था। साल सत्रह सौ छियानवे तक में ब्रिटिश सरकार ने श्रीलंका के तटीय इलाकों पर कब्जा कर लिया था, जबकि साल अठारह सौ सोलह में ब्रिटिश सरकार ने पूरे श्रीलंका पर कब्जा जमा लिया था। यानी भारत और श्रीलंका दोनों ही ब्रिटिश सरकार के गुलाम रहे थे। इस कारण दोनों देशों में कुछ समानताएं भी देखी जा सकती है।
जैसे कि रेलवे और चाय की खेती का विकास अंग्रेजों के द्वारा ही किया गया था। लेकिन भारत और श्रीलंका में ब्रिटिश हुकूमत अलग अलग थी, यानी श्रीलंका का शासन भारतीय ब्रिटिश कॉलोनी के अंतर्गत नहीं आता था। श्रीलंका पर शासन सिलोन ब्रिटिश कॉलोनी के अंतर्गत आता था, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा देश था जहाँ के ज्यादातर क्षेत्रों पर राजाशाही हुकूमत में थी, तो कई क्षेत्र पर ब्रिटिश हुकूमत भी थी। इसलिए अठारह सौ सोलह की शुरुआत से ही श्रीलंका को भारत से अलग ब्रिटिश सरकार के द्वारा शासित किया गया था। वहीं अगर भारत की आज़ादी के समय की बात करें तो साल उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को भी ब्रिटिश सरकार के द्वारा पूरे भारत को एक ही एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट के अंतर्गत शासन किया गया था, जिस कारण उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत की सीमाएं निश्चित कर दी गई थी, जिससे आज़ादी के बाद भारत के नेताओं को, खासकर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत की सीमाओं के अंतर्गत आने वाली सभी रियासतों और ब्रिटिश कॉलोनियों को भारत में मिला दिया था। लेकिन इन रियासतों को मिलाने में सरदार पटेल को काफ़ी मेहनत करनी पड़ी, क्योंकि कई रियासतें एक अलग देश बनना चाहती थी। फिर भी सेना की सहायता से सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ब्रिटिश इंडिया की सभी रियासतों को भारत में मिला दिया था। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस तक श्रीलंका पर अंग्रेजों का अधिकार था और श्रीलंका पहले से ही भारतीय ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटिव के अंतर्गत नहीं आता था। इस कारण सरदार वल्लभ भाई पटेल भी श्रीलंका को भारत में नहीं मिला सकते थे। वहीं श्रीलंका को भी चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को ब्रिटिश हुकूमत से आज़ादी मिल गई थी। और अगर श्रीलंका की संस्कृति और सभ्यता की बात की जाए तो इसका निर्माण भारतीय आर्य संस्कृति और श्रीलंका के मूल निवासियों से मिलकर बनी हुई है। इस कारण श्रीलंका और भारत में थेरावादा बौद्ध धर्म, रहन सहन और खान पान में काफी समानताएं पाई जाती है। लेकिन श्रीलंका के सिंहली जाति, जिसकी जनसंख्या श्रीलंका में लगभग बहत्तर पॉइंट दो फीसदी तक है, और ये जाति भारत की संस्कृति को खुद की संस्कृति से काफी अलग मानते हैं। इस कारण ये सिंहली जाति किसी दूसरी संस्कृति के लोगों द्वारा शासित नहीं होना चाहते थे। इस कारण भी श्रीलंका ने कभी भी भारत का हिस्सा बनने की कोशिश नहीं की और ना ही भारत ने श्रीलंका को खुद में मिलाने का कभी प्रयास किया है, क्योंकि भारत की संस्कृति और सभ्यता से समानता रखने वाले नेपाल, म्यांमार और भूटान जैसे देश भी है जो आज़ादी के बाद भारत का हिस्सा नहीं बने, क्योंकि सभी देश या समुदाय किसी दूसरे शासन के द्वारा शासित नहीं होकर स्वयं के समुदाय द्वारा ही शासित होना पसंद करते हैं, जिस कारण श्रीलंका ने भी सिंहली लोगों के द्वारा ही शासित होना चुना था। लेकिन फिर आज़ादी के बाद सिक्किम राज्य का भारत में जिस प्रकार विलय हुआ था, उसी प्रकार श्रीलंका का भी भारत में विलय होने की संभावनाएं बन चुकी थी।
लेकिन अंग्रेजों ने साल उन्नीस सौ अड़तालीस में श्रीलंका को आज़ादी देने के बाद श्रीलंका पर शासन का एकाधिकार सिंहली जाति के लोगों को दे दिया, जिससे श्रीलंका के तमिल समुदाय हाशिए पर आ गए। सिंहली जाति की सरकार द्वारा तमिल समुदाय के लोगों पर काफी अत्याचार भी किए गए और साल उन्नीस सौ अस्सी तक श्रीलंका और भारत के संबंध काफी गहरे थे और ऐसा अनुमान भी लगाया जा रहा था कि श्रीलंका भारत का हिस्सा बन सकता है। लेकिन साल उन्नीस सौ तिरासी में श्रीलंका में गृह युद्ध शुरू हो गया, जो लिट्टे यानी Liberation Tigers of Tamil Eelam और श्रीलंका की सेना के बीच शुरू हुआ था। और इसी युद्ध के कारण श्रीलंका का भारत में मिलने की संभावनाएं पूरी तरह से खत्म हो चुकी थी। लिट्टे संगठन श्रीलंका का सबसे बड़ा आतंकवादी संगठन था, जो उत्तर और पूर्व में तमिल देश इलम बनाना चाहता था। और उन्नीस सौ सत्तर और उन्नीस सौ अस्सी के दशक में भारतीय खुफिया एजेंसी रो और तमिलनाडु की सरकार पर भी काफी आरोप लगे थे कि इन्होंने लिट्टे संगठन को पैसे, ट्रेनिंग और हथियार देकर काफी मदद की थी और इस ग्रुप को खड़ा होने में सहायता की थी। इस कारण उस समय भारत और श्रीलंका के संबंध थोड़े बहुत खराब भी हो गए थे। लेकिन बाद में श्रीलंका और भारत ने एक शांति समझौता भी साइन किया। इसके बाद लिट्टे ने राजीव गांधी की हत्या भी कर दी, जिसके बाद भारत सरकार ने भी लिट्टे को एक आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया। यानी श्रीलंका के गृहयुद्ध के कारण भारत और श्रीलंका के मिलन की पूरी संभावना को खत्म कर दिया। इस कारण तो आज भी श्रीलंका के कुछ प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति कई मौकों पर भारत के बारे में बुरा भी बोलते हैं और शायद यही वो कारण था कि श्रीलंका कभी भारत का हिस्सा नहीं बन पाया। लेकिन श्रीलंका भारत का हिस्सा ना होने के बावजूद भी जब भी विश्व पलट पर भारत का नक्शा दिखाया जाता है तब उसके साथ श्रीलंका का नक्शा भी साथ में दिखाई देता है, जिसका कारण संयुक्त राष्ट्र के द्वारा बनाया गया लॉ ऑफ the सी है। इस कानून के मुताबिक अगर किसी देश की सीमा समुद्र से लगती है तो दो सौ नॉटिकल माइल यानी तीन सौ सत्तर किलोमीटर तक का समुद्री इलाका उस देश का समुद्री इलाका माना जाएगा। इस नियम के अंतर्गत भारत के समुद्री सीमा के भीतर श्रीलंका भी आता है, क्योंकि भारत के धनुषकोडी से श्रीलंका की दूरी मात्र अठारह किलोमीटर ही है। इसलिए लॉ ऑफ the सी के अंतर्गत भारत को अपने मैप में श्रीलंका को भी दिखाना अनिवार्य है। इस कारण भारत के साथ हमेशा मैप में श्रीलंका दिखाई देता है। तो यह सब कुछ था इस वीडियो में कि श्रीलंका भारत का हिस्सा क्यों नहीं बना। उम्मीद है आपको कुछ जानने को मिला होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं।